Hello Dear Students, एक बार फिर से हार्दिक स्वागत है आपका एक और नई video में। उम्मीद है आप सब ठीक होंगे, स्वस्थ होंगे। दोस्तों हम मैथ का Ch6 Comparing Quantities यानी मात्राओं की तुलना कर रहे थे। इससे पहले दोस्तों दो वीडियोस हमने पहले अपलोड कर दी है। पहली video में दोस्तों हमने Percentage के बारे में जिसका बेसिक कंसेप्ट है वो समझा था और कुछ क्वेश्चंस किए थे। दूसरी video में भी दोस्तों हमने कुछ क्वेश्चंस किए थे, लेकिन कुछ क्वेश्चन है दोस्तों वो हमारे रह गए थे, तो उन क्वेश्चन को हम इस video में कवर करेंगे। तो दोस्तों हमारे one two three three question यहाँ पे हो चुके थे अभ्यास के। अब हम दोस्तों फोर से लेके जितने भी क्वेश्चंस हो पाएंगे उनको करने की कोशिश करते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर को। क्वेश्चन नंबर फोर क्या है दोस्तों, तिमाही परीक्षा में एक विद्यार्थी तीस परसेंट अंक प्राप्त करता है तथा बारह अंकों से फेल हो जाता है। इसी परीक्षा में दूसरा विद्यार्थी चालीस परसेंट अंक प्राप्त करता है तथा न्यूनतम अंकों से अट्ठाईस अंक अधिक लेकर पास हो जाता है। परीक्षा में अधिकतम अंक क्या है? दोस्तों बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। एक परीक्षा थी दोस्तों, उनमें जो पहला विद्यार्थी था ए, उसके तीस प्रतिशत अंक आए और दोस्तों वो क्या है बारह अंकों से फेल हो गया। यानी हम क्या कह सकते हैं दोस्तों, अगर उसके बारह अंक और हो जाते और आ जाते तो वो पास हो जाता, यानी उसके पासिंग मार्क्स हैं जो वो बन जाते, जितने अंकों से पास होते हैं वो बन जाते। और एक दूसरा था दोस्तों लड़का बी, उसके इस परीक्षा में दूसरा विद्यार्थी चालीस परसेंट अंक प्राप्त करता है। इसके कितने अंक आए दोस्तों, चालीस प्रतिशत अंक आए और न्यूनतम अंकों से अट्ठाईस अंक अधिक लेकर पास हो गया। यानी दोस्तों जो ये पासिंग मार्क्स थे हमारे, इसको मैं पीएम मान लेता हूँ पासिंग मार्क्स, इससे अट्ठाईस अंक इसके ज़्यादा आ गए, तो इससे अट्ठाईस अंक इसके ज़्यादा आ गए और ये पास हो गया। तो दोस्तों हमारे पास यहाँ पे दो इक्वेशंस बन गई। अगर मैं दोस्तों इस अट्ठाईस को सबसे पहले एक बार दोबारा बता देता हूँ दोस्तों, एक बच्चे के तीस परसेंट आए, लेकिन जो पासिंग मार्क्स थे जितने नंबर से उसको पास होना था उससे उसके क्या है दोस्तों बारह अंक कम आए, यानी बारह प्लस और कर देते इसके अंकों में तो पासिंग मार्क्स बन जाएंगे। और दूसरे के चालीस परसेंट आए, तो यानी दोस्तों इसके जो मार्क्स हैं वो पासिंग मार्क्स से अट्ठाईस ज़्यादा है, अट्ठाईस क्या है ज़्यादा है। तो दोस्तों इस अट्ठाईस को मैं क्या कर सकता हूँ, इस साइड भेज सकता हूँ, तो ये माइनस हो जाएगा। यानी दोस्तों चालीस परसेंट में से अगर मैं अट्ठाईस घटा दूँ तो पासिंग मार्क्स आ जाएगा, और तीस परसेंट में ट्वेल्व जोड़ दूँ तो भी पासिंग मार्क्स आ जाएगा। ये इक्वेशन एक मान लो, इसको दो मान लो, तो ये भी पासिंग मार्क्स के इक्वल है, ये भी पासिंग मार्क्स के इक्वल है। तो दोस्तों मैं क्या लिख सकता हूँ कि अब एक और बात आपको याद रखनी है दोस्तों, यहाँ पे अधिकतम अंक बताने हैं, यानी टोटल मार्क्स बताने हैं कि कितने हैं। तो दोस्तों मैं टोटल मार्क्स को क्या मान लेता हूँ, एक्स मान लेता हूँ। तो पहली इक्वेशन क्या है दोस्तों, एक्स का तीस परसेंट यानी एक्स गुना तीस बटे सौ प्लस ट्वेल्व प्लस ट्वेल्व, ये किसके इक्वल है दोस्तों, पासिंग मार्क्स के। किसके इक्वल है, पासिंग मार्क्स के। और दूसरी इक्वेशन दोस्तों एक्स का चालीस परसेंट यानी एक्स गुना चालीस बटे सौ माइनस ट्वेंटी एट यानी अट्ठाईस, ये भी किसके इक्वल है, पासिंग मार्क्स के। तो ये दोनों पासिंग मार्क्स के इक्वल है, इसका मतलब दोनों आपस में भी क्या होंगे, इक्वल होंगे। तो इसे हम सोल्व कर लेंगे दोस्तों, जीरो के साथ जीरो कैंसिल, तो ये बनेगा दोस्तों three x by ten plus twelve बनेगा। और यहाँ पे जीरो के साथ जीरो कैंसिल, यहाँ पे बनेगा दोस्तों four x upon ten minus twenty eight. अब दोस्तों हम क्या करेंगे, यहाँ पे एलसीएम ले लेंगे। तो एलसीएम लेंगे दोस्तों, यहाँ पे कितना आएगा थ्री एक्स, टेन को ट्वेल्व के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो वन ट्वेंटी बाई टेन आ जाएगा। और यहाँ पे फोर एक्स माइनस यहाँ पे टेन को इसके साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो टू एट्टी बाई टेन आ जाएगा। टेन के साथ दोस्तों टेन कैंसिल कर देंगे। अब आप देख सकते हैं दोस्तों थ्री एक्स है, फोर एक्स को इस साइड लाएंगे तो माइनस और वन ट्वेंटी को इस साइड ले जाएंगे तो ये भी माइनस में हो जाएगा और माइनस टू एट्टी यहाँ पे पहले ही है। अब तीन एक्स में से दोस्तों चार एक्स माइनस करना है, छोटे में से बड़ा माइनस करेंगे तो चार में से तीन माइनस करेंगे एक्स और बड़े का साइन आ जाएगा माइनस। यहाँ पे दोस्तों दोनों माइनस के हैं तो इनको जोड़ेंगे, जीरो जीरो दो और आठ दस और दो और दो चार आएंगे और दोनों माइनस के तो माइनस का चार सौ आ जाएगा। तो माइनस के साथ माइनस कैंसिल, एक्स की वैल्यू कितनी आ गई दोस्तों चार सौ, जो कि हमने क्या माना था टोटल मार्क्स यानी अधिकतम अंक। तो यही आपसे पूछा गया था दोस्तों कि अधिकतम अंक कितने हैं चार सौ, तो ऑप्शन बी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अब देखते हैं दोस्तों question number fifth. Question number fifth क्या है दोस्तों, किसी धन को चार अनुपात पाँच अनुपात छः के अनुपात में बांटा गया, सबसे बड़ा भाग पूंजी का कितने प्रतिशत है। तो दोस्तों यहाँ पे देखो कोई धन था, अब हमें नहीं पता कि वो कितना था, लेकिन अनुपात दिया हुआ है उसको बांटने का, तो किस में बांटा गया चार अनुपात पाँच अनुपात छः में। तो हम क्या मान लेंगे दोस्तों, जो पहला हिस्सा है वो चार एक्स है, दूसरा हिस्सा पाँच एक्स है और तीसरा हिस्सा क्या है छः एक्स है। तो चार अनुपात पाँच अनुपात छः का मतलब दोस्तों एक हिस्सा चार एक्स, दूसरा पाँच एक्स, तीसरा छः एक्स। अगर हमें टोटल धन निकालना हो दोस्तों, चार और पाँच नौ, नौ और छः पंद्रह, तो टोटल धन कितना आ गया हमारा पंद्रह एक्स आ गया। तो क्या पूछा गया दोस्तों, सबसे बड़ा भाग है वो पूंजी का कितने परसेंट है। तो सबसे बड़ा भाग तो दोस्तों इनमें से छः एक्स है, आप आप देख सकते हो। तो जो छः एक्स है दोस्तों ये पूरी पूंजी यानी पंद्रह एक्स का कितना परसेंट है, तो छः एक्स डिवाइड में टोटल यानी पंद्रह एक्स और इंटू हंड्रेड कर देंगे दोस्तों, Percentage निकालने का फॉर्मूला है। अब दोस्तों एक्स के साथ एक्स कैंसिल, तीन दूनी यहाँ पे छः और तीन पंजे पंद्रह, पाँच दूनी दस और यहाँ पे जीरो, तो बीस दूनी चालीस आ जाएगा दोस्तों। चालीस परसेंट आपका यहाँ पे आंसर आ जाएगा। और आप देख सकते हो दोस्तों ऑप्शन सी चालीस परसेंट है, तो आपका राइट आंसर हो जाएगा। अब देखते हैं दोस्तों question number six. Question number six क्या है हमारा, एक लेखक एक पुस्तक के छपे मूल्य पर सात परसेंट रॉयल्टी पाता है। उस पुस्तक की बयालीस सौ प्रतियां छापी गई तथा प्रत्येक पुस्तक का मूल्य एक सौ तीस निर्धारित किया गया। लेखक को रॉयल्टी के रूप में धन प्राप्त होगा। दोस्तों एक पुस्तक पे छपे मूल्य पर सात परसेंट रॉयल्टी मिलती है। अब एक पुस्तक का मूल्य कितना है दोस्तों, एक सौ तीस रुपये, यानी एक सौ तीस का सात परसेंट यानी कि सात बटे सौ कर देंगे, इतनी उसको रॉयल्टी मिलती है। अब पुस्तकें कितनी छपी दोस्तों, बयालीस सौ, तो एक पुस्तक पे कितनी रॉयल्टी, एक सौ तीस गुना सात बटे दस यानी इसका सात परसेंट, तो बयालीस पुस्तकें हैं, तो इसका मतलब हम इसको बयालीस के साथ गुना कर देंगे तो इसकी रॉयल्टी आ जाएगी। तो इसको दोस्तों हम सोल्व कर लेते हैं। दो जीरो के साथ दोस्तों दो जीरो यहाँ पे कैंसिल, और यहाँ पे कितना बचा दोस्तों एक सौ तीस गुना सात गुना बयालीस, तो आप देख सकते हो दोस्तों तेरह सत्ते इक्यानवे यानी कि नौ सौ दस गुना यहाँ पे बयालीस आ जाएगा। तो इसकी सिंपली दोस्तों हम क्या कर देंगे, मल्टीप्लाई कर देंगे, तो दो एकम दो और जो जीरो यहाँ पे लिख देंगे, दो निम्मे यहाँ पे अठारह आ जाएगा दोस्तों, चार एकम चार और चार निम्मे छत्तीस, तो ये कितना बनेगा दोस्तों जीरो दो आठ और चार बारह, आठ तीन आठ, अड़तीस हज़ार दो सौ बीस, अड़तीस हज़ार दो सौ बीस रुपये दोस्तों इसकी रॉयल्टी बन जाएगी। और आप देख सकते हो ऑप्शन सी है अड़तीस हज़ार दो सौ बीस। तो ये था दोस्तों क्वेश्चन नंबर सिक्स का ऑप्शन सी राइट आंसर। अब देखते हैं question number seven. Question number seven क्या है दोस्तों, किसी वस्तु के बनाने में मजदूरी पच्चीस रुपये तथा सामान कितना दोस्तों खर्च बीस रुपये। यदि मजदूरी बीस परसेंट घट जाए और सामान खर्च पच्चीस परसेंट बढ़ जाए तो वस्तु के खर्चे में प्रतिशत कमी। ये दोस्तों एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है और इससे आप सीखोगे कि Percentage में जो घटाते हैं या बढ़ाते हैं तो उसको कैसे करते हैं। वैसे इसका कंसेप्ट मैंने आपको पिछली video में बता दिया था पहली वाली में। तो किसी वस्तु को बनाने में दोस्तों मजदूरी कितनी लिखी है, पच्चीस रुपये। तो हम यहाँ पे मान लेंगे मजदूरी कितनी है दोस्तों, पच्चीस रुपये। तो मजदूरी दोस्तों पच्चीस रुपये और खर्च लिखा है दोस्तों बीस रुपये। खर्च कितना है दोस्तों, बीस रुपये। अब यहाँ पे देखो दोस्तों, मजदूरी कहता है कि बीस परसेंट घट जाए। अब बीस परसेंट घटना यानी कि पच्चीस गुना, अब घटने के बाद बीस परसेंट घटने के बाद कितनी बचेगी दोस्तों, मैंने आपको बताया था सौ में से कितने परसेंट घटती है बीस, तो सौ में से बीस घटाएंगे अस्सी और बट्टे सौ के साथ गुणा कर देंगे तो ये बीस परसेंट घटने के बाद आपकी जो मजदूरी बचेगी वो आ जाएगी। अब खर्चा बोला है दोस्तों पच्चीस परसेंट बढ़ जाए, तो बढ़ने के बाद जो खर्चा होगा वो कितना होगा, पच्चीस परसेंट परसेंट बढ़ा है दोस्तों, तो सौ में पच्चीस जोड़ेंगे एक सौ पच्चीस और बटे सौ के साथ गुणा कर देंगे तो बढ़ने के बाद बीस परसेंट मतलब पच्चीस परसेंट खर्चा बढ़ के कितना आएगा ये आपके इससे सोल्व करके आ जाएगा। इसको काट दो दो, दोस्तों यहाँ पे जीरो चार दो, दो चौके आठ, दो पंजे दस और पाँच पंजे पच्चीस, तो पाँच चौके कितना बचा दोस्तों बीस, बीस रुपये आपकी मजदूरी यहाँ पे रह गई घटने के बाद। और दोस्तों बीस पर, बीस रुपये क्या था खर्चा था, तो एक पच्चीस परसेंट इसमें बढ़ोतरी की है, तो बढ़ोतरी के बाद कितना बचेगा आप यहाँ से निकाल सकते हो। पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस, पच्चीस चौके सौ और यहाँ पे दोस्तों पाँच पंजे, सॉरी हाँ चार पंजे बीस, तो पाँच पंजे पच्चीस रुपये। तो खर्चा दोस्तों बीस से कितना हो गया पच्चीस पच्चीस रुपये, इसमें पच्चीस परसेंट की बढ़ोतरी हुई। और जो मजदूरी थी वो पच्चीस से कितनी होगी बीस, इसमें बीस परसेंट की कमी हुई थी। अब आगे क्वेश्चन में क्या बोला है दोस्तों, तो वस्तु के खर्चे में प्रतिशत कमी। तो वस्तु के यहाँ पे दोस्तों वस्तु बनाने में मजदूरी इतनी है और सामान खर्च खर्च इतना है, मजदूरी घटा दी और खर्चा क्या है दोस्तों बढ़ा दिया, तो वस्तु के खर्चे में प्रतिशत कमी हुई। अच्छा अच्छा, तो यहाँ पे पूछा दोस्तों वस्तु के जो खर्चा है उसमें कमी कितनी हुई, तो आप देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पे मजदूरी और खर्च कितना था दोस्तों, पहले 45 था और अभी भी कितना है दोस्तों 45 है, तो यहाँ पे कोई भी कमी नहीं हुई, तो हम क्या लिखेंगे दोस्तों यहाँ पे जीरो परसेंट, क्या लिखेंगे दोस्तों जीरो परसेंट, यहाँ पे आपका आंसर आ जाएगा ऑप्शन डी। एक बार दोस्तों मैं इसे चेक कर लेता हूँ कि ये सही है या नहीं। तो क्वेश्चन नंबर सेवन है दोस्तों, तो इसका डी है दोस्तों, ये हमारा बिल्कुल सही है, क्योंकि यहाँ पे आप देख सकते हो जो पहले 25 प्लस 20 पहले कितना था, 45 था, और अभी भी 20 प्लस 25 45 रुपये जो है टोटल खर्च है। तो मतलब इसमें कोई भी ना तो कमी हुई और ना ही दोस्तों इसमें क्या है वृद्धि हुई। तो जीरो परसेंट, पैंतालीस माइनस पैंतालीस जीरो, तो जीरो के डिवाइड में दोस्तों टोटल करेंगे और इंटू हंड्रेड करेंगे तो जीरो ही आएगा, तो जीरो परसेंट आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अब बात करते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर एट की। श्याम ने अपने वेतन का चालीस परसेंट दान कर दिया तथा शेष वेतन का दस परसेंट बैंक में जमा कर दिया। यदि अब उसके पास दस हज़ार आठ सौ रुपये है तो उसका वेतन क्या है। देखो दोस्तों ऐसे क्वेश्चन में आपको क्या करना है, मान लो उसका वेतन एक्स, एक्स रुपये था, कितना था, एक्स था। उसने क्या किया दोस्तों, अपने वेतन का चालीस परसेंट दान कर दिया। तो इसका दोस्तों क्या मतलब आपको अगर वो निकालना है कि उसके पास कितने पैसे बचे, अब चालीस परसेंट दान कर दिए तो हम क्या करेंगे दोस्तों, उसके पास कितना बचेगा, साठ परसेंट रह जाएगा। यानी चालीस परसेंट तो दान कर दिया, अब उसके पास कितना बचा, साठ परसेंट। तथा शेष वेतन का, अब जो ये वेतन था दोस्तों जो बच गया उसके पास साठ परसेंट, उसका दस परसेंट बैंक में जमा कर दिया। तो दस परसेंट बैंक में जमा कर दिया तो दस परसेंट के बाद उसके पास कितना बचेगा, नब्बे परसेंट, तो नब्बे बटे सौ के साथ गुना कर देंगे। अब यदि उसके पास, अब जो ये राशि बची है दोस्तों ये कितनी है, दस हज़ार अस्सी है। कितनी है दोस्तों, दस हज़ार, सॉरी दस हज़ार आठ सौ रुपये है। तो आप हमें क्या निकालना है, उसका वेतन निकालना है, यानी एक्स की वैल्यू निकालनी है। तो पहले साठ परसेंट बचा, फिर उसका नब्बे परसेंट बचा जो कि इसके बराबर है। तो आपको सिंपल इसे सोल्व करना है दोस्तों, इसके साथ एक जीरो कैंसिल, इसके साथ एक कैंसिल, तो ये कितना बना दोस्तों, एक्स की वैल्यू आपको निकालनी है उस साइड तो कितना है दस हज़ार आठ सौ, छः और नौ दोस्तों यहाँ पे डिवाइड में आएंगे, मल्टी डिवाइड में आ जाएंगे, और जो ये सौ बचा दोस्तों ये ऊपर वहाँ पे मल्टीप्लाई में चला जाएगा क्योंकि यहाँ पे डिवाइड में है। अब इसको दोस्तों आपको क्या करना है, सोल्व करना है। तो सबसे पहले यहाँ पे मैं छः एकम छः और छः अट्ठे अड़तालीस, फिर नौ दूनी अठारह, तो कितना बचा दोस्तों, दो one two three four, four zero आ जाएंगी। तो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई दोस्तों, बीस हज़ार आपके पास आ गई। तो आप देख सकते हो दोस्तों ऑप्शन सी में बीस हज़ार है, तो ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। अब देखते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर नाइन। तो क्वेश्चन नंबर नाइन दोस्तों ये रहा, रोहित अपने वेतन का तीस परसेंट बचाता है और जब उसके खर्चे तीस परसेंट बढ़ जाते हैं तो वह बारह सौ पंद्रह हर महीने बचाता है, उसकी मासिक आय क्या है। दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ, थोड़ा सा एक फॉर्मूला आपको याद रखना है कि जो आय है यानी जो वो कमाता है वो किसके बराबर होती है, खर्च प्लस बचत के। ये आपको याद रखना है, खर्च प्लस बचत के। यानी आपने सौ रुपये कमाए, चालीस रुपये खर्च कर दिए तो आपके पास बचत कितनी हुई, साठ की। तो ये आपको याद रखना है, आय बराबर खर्च प्लस बचत। और अगर आपको बचत निकालनी है तो वो आय माइनस खर्च, या खर्च निकालना है तो आय माइनस बचत हो जाएगा, आपको ये याद रखना है। अब दोस्तों क्वेश्चन में क्या कहा गया है, रोहित है जो वो अपने वेतन का तीस परसेंट बचाता है। कितना बचाता है, तीस परसेंट। अब दोस्तों हमें नहीं पता कि उसका वेतन कितना है, तो हम क्या मान लेंगे कि उसका जो वेतन है वो एक्स है, तो इसका तीस परसेंट बचाता है। तो इसकी बचत आ गई दोस्तों तीस परसेंट, यानी हम क्या लिख सकते हैं दोस्तों, जिसकी बचत है वो कितनी है, तीस एक्स बटे सौ है, तीस परसेंट है एक्स का। उसके बाद क्या है दोस्तों, जब उसके खर्चे तीस परसेंट बढ़ जाते हैं, अब दोस्तों अगर बचत तीस परसेंट है तो इसका मतलब आप क्या क्या कह सकते हो, जो खर्च है वो कितना होगा, सत्तर परसेंट होगा, यानी कि सत्तर बटे सौ गुना एक्स होगा। तो इसने कहा दोस्तों इसके खर्चे तीस परसेंट बढ़ गए। अब खर्चा दोस्तों सत्तर एक्स बटे सौ था, तीस परसेंट बढ़ गया, यानी दोस्तों सौ प्लस तीस कितने होते हैं, एक सौ तीस, तो एक सौ तीस बटे सौ के साथ गुना कर देंगे तो तीस परसेंट बढ़ने के बाद खर्चा हमारा ये हो जाएगा। तो वह दोस्तों बारह सौ पंद्रह हर महीने बचाता है। अब वो कितने बचाता है दोस्तों, हर महीने बारह सौ पंद्रह रुपये बचाता है। तो उसकी मासिक आय आपको निकालनी है। तो दोस्तों यहाँ पे देखो जो उसका खर्चा है वो तो ये हो गया। अब हम यहाँ पे बचत हमको कितनी दी है दोस्तों, बारह सौ पंद्रह रुपये, बारह सौ पंद्रह। तो हमें क्या निकालना है, उसकी मासिक आय निकालनी है। तो देखो दोस्तों सबसे पहले हम इसे सोल्व कर लेंगे, जीरो के साथ जीरो कैंसिल, जीरो के साथ जीरो कैंसिल, तो सत्रह तीय इक्यावन, तो सॉरी दोस्तों तेरह, तेरह सत्ते इक्यानवे डिवाइड में सौ, डिवाइड में सौ, तो उसका खर्चा कितना आ गया दोस्तों, इक्यावन एक्स बटे सौ आ गया। खर्चा कितना आ गया, इक्यावन एक्स बटे सौ। तो आप यहाँ पे देख सकते हो दोस्तों, अगर खर्चा इक्यावन एक्स बटे सौ है और जो उसकी आय है वो एक्स है, तो एक्स में से इक्यावन एक्स बटे सौ हम माइनस करेंगे तो हमारे पास कितना आएगा दोस्तों, नौ एक्स बटे सौ आएगा। कितना आएगा, नौ एक्स बटे सौ। आप देख सकते हो दोस्तों एक्स में से ninety one x by hundred minus करेंगे, एक बार मैं करके दिखा देता हूँ दोस्तों, ninety one by hundred x minus करेंगे तो हंड्रेड तो दोस्तों यहाँ पे एलसीएम आएगा, तो hundred x minus ninety one x, तो हंड्रेड में से नाइन्टी वन घटाएंगे नाइन एक्स ही आएगा, तो नाइन एक्स बाई हंड्रेड क्या आ गई, हमारी बचत आ गई। क्योंकि दोस्तों ये आय थी, आय में से खर्चा माइनस कर दिया, तो अभी आपको बताया था आय में से खर्चा माइनस करेंगे तो बचत आएगी, जो कि किसके इक्वल दी हुई है दोस्तों हमें बारह सौ पंद्रह के। तो आपको सिंपली सोल्व करना है। अब दोस्तों मैं यहाँ पे इस इक्वेशन को थोड़ा यहाँ पे लिख लेता हूँ, अगले पेज पे करता हूँ दोस्तों इसको। यहाँ पे देखो ये क्या है दोस्तों, नाइन एक्स बाई हंड्रेड किसके इक्वल आ गया हमारा बारह सौ पंद्रह के। अब एक्स की वैल्यू निकाल ली है तो बारह सौ पंद्रह इंटू हंड्रेड ऊपर चला जाएगा और ये मल्टीप्लाई में तो नीचे डिवाइड में आ जाएगा। तो इसे काटेंगे दोस्तों, नाइन वन जा नाइन, तीन बचेगा दोस्तों, तो नौ तिया सताईस आएगा, चार बचेगा नौ पंजे पैंतालीस। तो एक्स की वैल्यू आ गई दोस्तों सत्रह हज़ार पाँच सौ रुपये, सत्रह हज़ार पाँच सौ इसके साथ गुणा करने में। तो आप देख सकते हो दोस्तों अब ये सत्रह हज़ार पाँच सौ क्या है दोस्तों, उसकी वेतन का तीस परसेंट बचाता है। तो, तो यहाँ पे दोस्तों एक्स की वैल्यू आ गई, लेकिन ऐसा कोई भी ऑप्शन में नहीं है। तो दोस्तों हमसे कुछ ना कुछ यहाँ पे गड़बड़ हो गई है। एक बार मैं दोबारा चेक करता हूँ कि यहाँ पे हमसे क्या गड़बड़ हुई है।
तो दोस्तों यहाँ पे हमारी जो कैलकुलेशन है वो थोड़ी सी गलत हो गई है, हम एक बार दोबारा कैलकुलेशन करते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों 1215 था और इसको हम कर, करेंगे सौ बटे नौ के साथ डिवाइड। तो यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं नौ एकम नौ और इकतीस बचा तो नौ तिया सताईस आएगा। मैंने यहाँ पे दोस्तों सात लिख दिया, तो नौ तिया सताईस, तो यहाँ पे तीन आएगा और फिर नौ पंजे पैंतालीस, तो एक सौ पैंतीस गुना सौ बचेगा जो कि साढ़े तेरह सौ आएगा। तो ये थोड़ी सी दोस्तों मिस्टेक होगी, तो इसके लिए मैं माफ़ी चाहता हूँ, कई बार दोस्तों करते करते हो जाती है। तो अब आप देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पे साढ़े तेरह सौ ऑप्शन ए में दिया हुआ है, तो ऑप्शन ए आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अब देखते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर टेन को। तो क्वेश्चन नंबर टेन क्या है दोस्तों, यदि किसी भिन्न का अंश बीस परसेंट बढ़ा दिया जाए तथा उसका हर दस परसेंट घटा दिया जाए तो भिन्न का मान सोलह बटे सत्ताईस हो जाता है, भिन्न का वास्तविक मान क्या है। दोस्तों हमें नहीं पता कि भिन्न क्या है, तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले भिन्न को एक्स बाई वाई मान लेंगे, क्योंकि भिन्न पता है आपको क्या होती है दोस्तों, अंश बटे हर क्या है, भिन्न होती है। तो अंश बटे हर को दोस्तों हमने क्या मान लिया, एक्स अपॉन वाई मान लिया। तो एक्स अपॉन वाई दोस्तों मैंने मान लिया। उसने कहा है कि भिन्न का जो अंश है यानी ऊपर जो, इसको हम दोस्तों न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर बोलते हैं, तो अंश को जो ऊपर वाला है उसको हमने बीस परसेंट बढ़ा दिया। अब दोस्तों एक्स है, बीस परसेंट बढ़ाने का मतलब दोस्तों एक्स को हम सौ प्लस बीस, एक सौ बीस बटे सौ के साथ गुना कर देंगे तो ये कितना आएगा दोस्तों, इसको हम अगर हम यहाँ पे काटें तो ये हमारे पास आ जाएगा दोस्तों दो पंजे दस, दो छिक्के बारह, यानी छः एक्स बटे पाँच हमारा क्या बन गया दोस्तों, अंश बन गया। छः एक्स बटे पाँच हमारा क्या बन गया, अंश बन गया। और इसने कहा है दोस्तों कि इसका हर डिनोमिनेटर को दस परसेंट घटा दिया जाए, यानी दोस्तों हर क्या है हमारा वाई है, तो इसको दस परसेंट घटाएंगे, यानी कि नब्बे मतलब दस में से सौ में से दस माइनस करेंगे, नब्बे बटे सौ के साथ गुना कर देंगे, तो ये कितना आएगा दोस्तों, नौ वाई बटे सौ। यहाँ पे हमारा क्या आ गया, हर आ गया, क्या आ गया, हर आ गया। अब दोस्तों यहाँ पे देखो, अगर मुझे भिन्न निकालनी है तो भिन्न क्या होती है, अंश बटे हर। तो जो नई भिन्न बनी हमारी, जो नई भिन्न बनी वो क्या बनेगी दोस्तों हमारी, अंश बटे हर बनेगी। अंश कितना है, छः एक्स अपॉन पाँच, छः एक्स बटे पाँच डिवाइड में हर कितना है दोस्तों, नौ वाई अपॉन नौ वाई बटे दस है। तो ये हमारा मतलब अंश बटे हर हो गया। अब दोस्तों यहाँ पे देखो, अगर हम इसको काटें तो फाइव वन जा फाइव, फाइव टू जा टेन आएगा और ये टू यहाँ पे मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो छः दूनी बारह एक्स डिवाइड में नाइन, और यहाँ पे इसको भी काट सकते हैं दोस्तों, तीन दूनी छः, तीन तिया नौ, चलिए यही काट लेंगे दोस्तों, इसको ऐसे ही लिख देते हैं। देखो दोस्तों मैंने क्या किया, छः बटे पाँच एक्स था, ये आपको शायद करना आता होगा, और नौ वाई बटे दस था, तो पाँच एकम पाँच, पाँच दूनी दस, तो ऊपर छः बटे एक रहा और नीचे नौ बटे दो, तो दो छिक्के यहाँ पे बारह और नौ हो गए। अब इसको हम यहाँ पे काट देंगे, चार तीन चौके बारह, तीन तिया नौ, तो कितना बना दोस्तों, चार एक्स बटे तीन वाई बन गया। चार एक्स बटे तीन वाई हमारी नई भिन्न बनी, और ये किसके इक्वल दी हुई है दोस्तों, सोलह अपॉन सताइस के, सोलह बटे सताइस के बराबर दी हुई है। अब यहाँ पे देखो दोस्तों, चार एक्स बटे तीन वाई की वैल्यू सोलह एक्स, चार एक्स बटे तीन वाई की वैल्यू सोलह बटे सताईस के बराबर दी हुई है, तो चार चौके सोलह और तीन में सताईस, तो एक्स बटे वाई की वैल्यू कितनी आ गई, चार बटे नौ आ गई दोस्तों। क्या आ गई दोस्तों, चार बटे नौ, यही हमें निकालना था। तो आप देख सकते हो ऑप्शन ए में दिया हुआ है दोस्तों चार बटे नौ, तो आपका राइट आंसर हो जाएगा। अब दोस्तों इलेवंथ क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर इलेवन, दो संख्याएं किसी तीसरी संख्या से तीस परसेंट और चालीस परसेंट कम है। दोस्तों दो संख्याएं हैं, पहली संख्या यहाँ पे मैं मान लेता हूँ पहली और यहाँ पे दूसरी, और तीसरी संख्या को मैंने एक्स मान लिया, तीसरी संख्या को एक्स मान लिया। तो दो संख्याएं तीसरी संख्या से एक्स से तीस परसेंट और चालीस परसेंट कम है, पहली तीस परसेंट कम है तो एक्स गुना सौ में से तीस माइनस करेंगे सत्तर बटे सौ आ जाएगी, और दूसरी चालीस परसेंट कम है तो एक्स गुना सौ में से चालीस माइनस करेंगे साठ बटे सौ आ जाएगी। और दूसरी संख्या, अब इसने पूछा है दूसरी संख्या यानी ये वाली संख्या पहली से कम है, पहली से कम है, दूसरी संख्या यहाँ पे दिखाई दे रही है, तो कितना कम है आपको निकालना है। तो देखो दोस्तों सबसे पहले इसको सोल्व कर लो, ये कितना आएगा सात एक्स बटे दस और ये कितना आएगा छः एक्स बटे दस। तो इसने कहा है दोस्तों कि पहली संख्या, सॉरी दूसरी संख्या पहली संख्या से, पहली संख्या इससे कितना कम है, तो पहले तो दोस्तों हम इसको माइनस कर लेंगे, सात एक्स माइनस सात एक्स बटे दस माइनस छः एक्स, पहले तो इसको माइनस करेंगे, डिफरेंस निकालेंगे तो आपको साफ दिखाई दे रहा होगा दोस्तों एक्स बटे दस आ जाएगा। अब ये एक्स बटे दस है जो इसका यानी सात एक्स बटे दस का कितना परसेंट है, तो गुना सौ कर देंगे डिवाइड करके, तो दस के दस, दस के साथ दस कैंसिल, एक्स के साथ एक्स कैंसिल, तो सौ बटे सात आ गया दोस्तों। कितना आ गया, सौ बटे सात। और आपको पता है दोस्तों सात एकम सात, फिर यहाँ पे तीस बचेगा, सात चौकी अट्ठाईस और दो बटे सात आएगा, चौदह सत्ते अट्ठानवे और दो सौ बटे यहाँ पे सात, तो चौदह सही दो बटे सात, तो चौदह सही दो बटे सात परसेंट ऑप्शन डी में दिया हुआ है, तो ये आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। तो पहले दोस्तों आपने फर्स्ट और सेकंड नंबर निकाल लिया, फिर इनका डिफरेंस निकाल लिया, क्योंकि इसने पूछा कितना कम है, तो पहले इसमें नंबर में निकालेंगे कि एक्स बटे दस कम है और इसको फिर Percentage में बदलेंगे। तो जिससे पूछा जाता है उसको नीचे लिखते हैं दोस्तों। अगर ये पूछता कि सात एक्स बटे दस इससे कितना परसेंट ज़्यादा है, तो इससे पूछा है तो इसको हम नीचे रखते, तब हम ऐसे करते। अब इससे कम पूछा है तो इसको हम यहाँ पे नीचे रखेंगे, तो इसका भी आपको ध्यान में रखना है। अब दोस्तों क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व देखते हैं दोस्तों। ट्वेल्व क्या है, किसी मजदूर की प्रतिदिन की मजदूरी बीस परसेंट बढ़ा दी जाती है, परंतु उसके द्वारा किए जाने वाले कार्य के घंटे बीस परसेंट कम कर दिए जाते हैं। यदि वास्तव में वह दो सौ रुपये प्रतिदिन मजदूरी लेता था तब उसकी मजदूरी क्या होगी। दोस्तों जो मजदूरी है वो किसके बराबर होती है, मजदूर की प्रतिदिन की मजदूरी दो सौ परसेंट बढ़ा दी। अब मान लो दोस्तों उसकी मजदूरी क्या थी, यहाँ पे मैं लिखता हूँ एक्स थी, कितनी थी, एक्स थी, तो दो बीस परसेंट बढ़ाने के बाद कितनी होगी, एक्स गुना बीस जोड़ेंगे एक सौ बीस हो जाएगा सौ में, इतनी हो जाएगी बटे सौ कर देंगे। और उसके द्वारा जो किए जाने वाले कार्य के घंटे हैं, मान लो वो वाई घंटे काम करता था, अब वो घंटे कम कर दिए, तो वो कितने कम कर दिए, बीस, तो एक्स गुना सौ में से बीस माइनस करेंगे अस्सी बटे सौ उसके कम, मतलब कम कर दिए घंटे इतने हो गए। अब दोस्तों पहले उसकी जो मजदूरी थी वो कितनी थी, दो सौ थी, यानी मजदूरी किसके बराबर होगी, एक्स गुना वाई के, तो एक्स गुना वाई कितनी थी दोस्तों, दो सौ थी।
अब आपको निकालना है ये कितनी होगी। तो सबसे पहले देखो दोस्तों, इसको सोल्व कर लेंगे, थोड़ा जीरो आ जाएगा, दो छिक्के बारह, दो पंजे दस, तो छः एक्स बटे पाँच, ये तो हमारी क्या है दोस्तों मजदूरी है इसकी, दो चौके आठ, दो पंजे दस, और चार एक्स बटे पाँच क्या है दोस्तों, ये उसका यहाँ पे क्या है घंटे हैं। तो अब मजदूरी निकालनी है तो इनकी गुना करनी पड़ेगी दोनों की, तो कर देंगे दोस्तों छः एक्स बटे पाँच गुना चार बटे पाँच एक्स वाई, सॉरी यहाँ पे वाई आएगा वाई। अब ये क्या बनेगा दोस्तों, छः चौके चौबीस और पाँच पंजे पच्चीस एक्स वाई, तो चौबीस बटे पच्चीस गुना एक्स वाई, एक्स वाई की वैल्यू कितनी है दोस्तों दो सौ, तो चौबीस बटे पच्चीस गुना दो सौ और पच्चीस एकम पच्चीस अट्ठे दो सौ, तो चौबीस गुना आठ आ गया दोस्तों, चौबीस गुना आठ। और आपको पता है चौबीस गुना आठ, आठ चौके बत्तीस, आठ दूनी सोलह और तीन उन्नीस, एक सौ बानवे रुपये आपका यहाँ पे राइट आंसर आ जाएगा, एक सौ बानवे रुपये। तो आप देख सकते हैं दोस्तों एक सौ बानवे ऑप्शन बी है, तो ये आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अब देखते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व हो गया हमारा, थर्टीन देखते हैं दोस्तों। क्वेश्चन नंबर थर्टीन क्या है दोस्तों, दो संख्याओं का योग नौ सौ है, उनमें से एक संख्या दूसरे संख्या की अस्सी परसेंट है, तो इनका अंतर बताना है। अब दोस्तों दो संख्याएं हैं एक्स और वाई, इनका योग कितना है दोस्तों नौ सौ है, और इसमें क्या कहा गया है दोस्तों, इनमें से कहाँ पे है एक संख्या दूसरे की अस्सी परसेंट है। मान लो जो एक्स है वो वाई की अस्सी परसेंट है, यानी कि वाई गुना अस्सी बटे सौ है, तो इसको काट देंगे, दो चौके आठ, दो पंजे दस, तो एक्स की वैल्यू आ गई दोस्तों चार वाई अपॉन फाइव। तो इसने क्या पूछा, इनका अंतर बताना है। अब दोस्तों आपके पास दो इक्वेशंस आ गई, तो इसको सोल्व कर लेंगे। एक्स की वैल्यू हम यहाँ पे पुट कर देंगे इसकी जगह, एक्स की जगह यहाँ पे। तो देखो दोस्तों एक्स की वैल्यू कितनी है, फोर वाई अपॉन फाइव है, चार वाई बटे पाँच है, तो यहाँ पे लिख सकते हैं, प्लस में वाई है बराबर कितना आएगा दोस्तों नौ सौ। अब चार वाई प्लस यहाँ पे फाइव वाई हो जाएगा, एलसीएम लेंगे, नीचे फाइव इज इक्वल टू कितना आएगा दोस्तों नौ सौ। अब यहाँ पे देखो दोस्तों चार और पाँच कितना बचेगा, बनेगा नौ वाई अपॉन यहाँ पे नौ वाई बटे पाँच बराबर नौ सौ, नौ के साथ इसे काटेंगे कितना आएगा सौ, और पाँच के साथ गुना करेंगे तो पाँच सौ। तो वाई की वैल्यू दोस्तों हमारे पास पाँच सौ आ गई। अब एक्स की वैल्यू कितनी है, चार बटे पाँच गुना वाई, तो वाई की वैल्यू कितनी आएगी दोस्तों पाँच सौ, तो पाँच सौ, तो पाँच एकम पाँच, तो एक्स की वैल्यू चार सौ आ जाएगी। कितनी आ जाएगी चार सौ। अब इसने कहा है दोस्तों कि इनका अंतर क्या है, तो पाँच सौ में से चार सौ माइनस कर दो, तो साफ दिखाई दे रहा है दोस्तों कितने का अंतर है, सौ का अंतर है। तो अंतर निकालना तो ऑप्शन भी आपका राइट आंसर हो जाएगा सौ। अब देखते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर फोर, थर्टीन हो गया हमारा, फोर्टीन देखते हैं। किसी गोले की त्रिज्या दो परसेंट बढ़ा दी, त्रिज्या मान लो आर थी, दो परसेंट बढ़ा दी तो आर गुना एक सौ दो बटे सौ हो जाएगी, दो परसेंट बढ़ाई है। इसके क्षेत्रफल में कितनी वृद्धि होगी दोस्तों, गोला है गोला, गोले का क्षेत्रफल कितना होता है four pi r square, r square होता है, क्षेत्रफल में क्या होगा आर स्क्वायर, तो इसका स्क्वायर कर दो दोस्तों, यानी जो एरिया है वो आर स्क्वायर के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, आर स्क्वायर के क्या है दोस्तों सीधा समानुपाती है। तो यहाँ पे देखो दोस्तों अगर हम यहाँ पे स्क्वायर करेंगे एक सौ दो बटे सौ, इसका स्क्वायर करेंगे दोस्तों, तो एक सौ दो का स्क्वायर करेंगे कितना आएगा दोस्तों, दो दूनी चार, दो एकम दो, और यहाँ पे दोस्तों एक सौ दो, तो one zero four zero four आएगा, वन जीरो फोर जीरो।
फोर यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों, इसका स्क्वायर आएगा। तो अब आप यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों one zero four zero four divide में कितना है दोस्तों ये, तो यहाँ पे कितना आ, क्या कहा है दोस्तों, इसके क्षेत्रफल में कितनी वृद्धि होगी। तो दोस्तों यहाँ पे देखो पहले क्षेत्रफल क्या था, अगर मैं इसको फोर पाई आर स्क्वायर मानूँ तो ये था। अब क्षेत्रफल कितना हो गया दोस्तों, फोर पाई तो कांस्टेंट है। अब जो क्षेत्रफल हुआ वो कितना हुआ, एक जीरो चार जीरो अपॉन के कितना दोस्तों दस हज़ार, ये अब क्षेत्रफल हो गया क्योंकि आर है हमारा और यहाँ पे आर स्क्वायर भी आएगा दोस्तों, क्या आएगा, आर स्क्वायर भी आएगा, क्योंकि यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों इसकी जो त्रिज्या बनी एक सौ दो इंटू are बटे सौ है, तो इसका पूरे का स्क्वायर करेंगे तो यहाँ पे आर भी, आर का स्क्वायर भी आएगा। अब दोस्तों पहले एरिया ये था, अब एरिया यहाँ पे ये आ गया है। तो इसने कहा कि इसके क्षेत्रफल में वृद्धि कितनी हुई, तो सबसे पहले दोस्तों हम ए डैश माइनस ए कर देंगे, यानी वृद्धि का जो अंतर है इनका वो निकालेंगे कि इससे कितना ज़्यादा है, कि ये वाला एरिया इससे कितना ज़्यादा है। तो दोस्तों फोर पाई तो यहाँ पे कांस्टेंट है, one zero four zero four R square by दस हज़ार माइनस आर स्क्वायर करेंगे। तो दोस्तों जब इस दस हज़ार चार सौ चार में से दस हज़ार माइनस करेंगे, क्योंकि यहाँ पे जाएगा आपको पता है, तो हमारे पास जो इनका अंतर है वो कितना आएगा, फोर पाई और कितना आएगा दोस्तों दस हज़ार चार सौ चार आर स्क्वायर माइनस दस हज़ार आर स्क्वायर डिवाइड में क्या आएगा दोस्तों, दस हज़ार आएगा। और यहाँ पे इसमें से जब माइनस करेंगे तो चार सौ चार आएगा, तो चार सौ चार बटे दस हज़ार, और यहाँ पे ये भी है दोस्तों क्या है, फोर पाई आर स्क्वायर भी है, फोर पाई आर स्क्वायर भी है। तो ये हमारा क्या आ गया दोस्तों, डिफरेंस आ गया। अब ये डिफरेंस है दोस्तों ये कितना ज़्यादा है, आपको ये क्या बताना है कितना ज़्यादा है, तो कितना ज़्यादा है Percentage में निकालना है। तो क्या करेंगे दोस्तों, इस डिफरेंस को जो पहले वाला एरिया ए था यानी कि four pi R square, four pi R square, इसके साथ गुना करके क्या कर देंगे, गुना सौ कर देंगे, तो तो एज it is cut जाएगा, दो जीरो जिसके साथ कट गई तो कितना आया दोस्तों चार सौ चार बटे सौ आ गया, जिसको हम क्या लिख सकते हैं four point zero four percent. तो four point zero four percent दोस्तों आप देख सकते हो ऑप्शन डी में है, तो four point zero four percent आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अब देखते हैं दोस्तों question number fifteen. Question number fifteen क्या है दोस्तों, चुनाव में, सॉरी दोस्तों, चुनाव में डाले गए मतों का चार परसेंट रद्द हो जाता है और एक प्रत्याशी वैध मतों का कुल पचपन परसेंट प्राप्त करता है, दूसरे प्रत्याशी ने दो सौ मत, चालीस मतों से जीत जाता है, तो कुल मतों की संख्या कितनी है। दोस्तों एक चुनाव में मान लो एक्स जो वोटें डली हैं इनका चार परसेंट रद्द हो गया, चार परसेंट रद्द हो गया, यानी कितनी वोटें जो है हमने मानी, चार परसेंट तो खत्म हो गई, तो छियानवे परसेंट रहेगी, छियानवे बटे सौ, इसको गुना कर देंगे तो ये वैसे मतलब रद्द होने के बाद जो वैध मतें हैं उनकी संख्या आएगी एक्स गुना छियानवे बटे सौ। अब दोस्तों एक प्रत्याशी वैध मतों का पचपन परसेंट प्राप्त करता है। अब एक जो प्रत्याशी है उसको इस इन वैध मतों को कितना मिला, पचासी परसेंट मिला, यानी कि पचासी बटे सौ, तथा दूसरे प्रत्याशी से और दूसरे प्रत्याशी को कितना मिला होगा फिर दोस्तों, अगर इसको पचपन मिला है तो आप बता सकते हो कि दूसरे को कितना मिला होगा, पैंतालीस परसेंट मिला होगा, और वो दूसरे प्रत्याशी से दो सौ चालीस मतों से जीत जाता है। अब दोस्तों ये मिली है पहले प्रत्याशी को वोटिंग और ये वोटिंग किसके, दूसरे प्रत्याशी की। अब जो पहला है वो जीत गया, कितनी वोटों से, 240। इसका मतलब क्या है दोस्तों, अगर हम ए में से बी माइनस करेंगे तो 240 आएगा। इसका मतलब ये होता है अगर कोई प्रत्याशी, अ, मतलब दूसरे से, जो पहले वाला है दूसरों से 240 वोटों से जीता है, इसका मतलब इसकी वोटें इससे 240 ज़्यादा थी, तो ए में से बी माइनस करेंगे 240 आएगा। अब यहाँ पे देखो दोस्तों, जब ए में से हम बी माइनस करेंगे तो ये जो वैल्यू है ये तो सेम है, कौन कौन सी, एक्स गुना 96 अपॉन हंड्रेड, और ये वाला 100 भी दोस्तों स-, मतलब कॉमन है, ये कॉमन मतलब क्या है, सेम है दोनों में, तो कॉमन आ जाएगा। आपको सिंपली 55 में से 45 माइनस करना है, 55 में से 45 माइनस करना है। तो अब क्या आएगा हमारे पास दोस्तों, एक्स गुना छियानवे बटे सौ गुना, अ, सौ, और इसमें से माइनस करेंगे 10 आएगा, तो जीरो के साथ जीरो यहाँ पे कट जाएगी, तो आपके पास कितना है दोस्तों, छियानवे बटे एक हज़ार, और यहाँ पे एक्स भी है, तो छियानवे एक्स बटे एक हज़ार आ गया। ये क्या है दोस्तों, ये हमारे पास जि-, जितनी वोटों से जीता है वो आया है, जो कि 240 के बराबर है। तो छियानवे एक्स बटे एक हज़ार ये किसके बराबर है दोस्तों, 240 के बराबर है। तो एक्स की वैल्यू हमें निकालनी है, क्या निकालना है कि कुल मतों की संख्या यानी एक्स की वैल्यू निकालनी है। तो एक्स की वैल्यू कितनी आएगी दोस्तों, 240 गुना एक हज़ार यहाँ पे ऊपर आ जाएगा और डिवाइड में छियानवे। दोस्तों चौबीस दूने यहाँ पे आप देख सकते हो दोस्तों, बारह दूने चौबीस, बारह अट्ठे छियानवे, बारह दूने चौबीस, बारह अट्ठे छियानवे, या आप डायरेक्ट भी कर सकते हो चौबीस चौके छियानवे। तो दो चौके यहाँ पे आठ, और यहाँ पे दोस्तों चार दूनी आठ, चार पंजे बीस, जीरो, फिर यहाँ पे कितना आएगा, अच्छा ये तो ठीक है दोस्तों, यहाँ पे जीरो भी है, यहाँ पे जीरो भी है, तो एक जीरो और लग जाएगी, तो ढाई सौ यहाँ पे आएगा दो दहा, मतलब दोस्तों यहाँ पे जीरो भी थी तो दो दहा बीस आएगा यहाँ पे। तो यहाँ पे देखो दोस्तों ढाई सौ ये और जीरो ये, यानी कि कित-, कितना बन गया, पच्चीस सौ बन गया, कितना बन गया, पच्चीस सौ। तो पच्चीस सौ यहाँ पे आप देख सकते हो ऑप्शन बी में है, तो आपका राइट आंसर हो जाएगा। एक बार दोबारा करके दिखाता हूँ दोस्तों, आप कंफ्यूज हो जाओगे नहीं। तो ये एक हज़ार था और डिवाइड में नाइन्टी सिक्स था, तो बारह दूने चौबीस बीस आएगा, बारह अट्ठे छियानवे। फिर यहाँ पे दोस्तों हम देखेंगे कि दो दहा बीस और दो चौके आठ, फिर चार के साथ करेंगे चार दूनी आठ, चार पंजे बीस, चार, फिर जीरो, फिर पच्चीस सौ की दस के साथ गुना, मतलब ढाई सौ की दस के साथ गुना करेंगे तो पच्चीस सौ आ जाएगा। तो ऑप्शन जो बी है वो आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अब दोस्तों क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है जो, ये किसका क्वेश्चन चला गया दोस्तों, यहाँ पे दस परसेंट एस जी एस टी और दस परसेंट क्या है दोस्तों सी जी एस टी के साथ छः हज़ार में कोई चीज़ खरीदी गई, तो जी एस टी के बिना इसका मूल्य क्या होगा। अच्छा दोस्तों, तो यहाँ पे देखो दोस्तों ये भी Percentage का ही है, मुझे लगा ये लाभ हानि का होगा। तो इसमें क्या करेंगे दोस्तों हम यहाँ पे आप देखो एक मोबाइल है, दस परसेंट उस पर एस जी एस टी और दस परसेंट सी जी एस टी, यानी दो टैक्स लगे। अब हमें नहीं पता दोस्तों वो मोबाइल कितने का था, हमने एक्स का मान लिया, तो दस परसेंट एस जी एस टी लगा तो यानी कि उसका जो मूल्य बढ़ जाएगा दस परसेंट, तो एक्स गुना एक सौ दस बटे सौ हो जाएगा, क्योंकि दस परसेंट इस पर क्या है एस जी एस टी लगा तो उसका मूल्य बढ़ जाएगा। और दस परसेंट सी जी एस टी लगा है फिर दस परसेंट और बढ़ जाएगा दोस्तों, तो एक सौ दस बटे सौ के साथ और गुना करेंगे तो इसके साथ उसका जो मूल्य है दोस्तों वो कितना बन गया, अब छः हज़ार पाँच सौ इकसठ बन गया। अब बिना जी एस टी के इसका मूल्य निकालना है, बिना जी एस टी के, तो यानी दोस्तों एक्स गुना, ये आपके पास इक्वेशन बनी गई है। यहाँ पे हमें एक्स की वैल्यू निकालनी है, तो जीरो के साथ जीरो कैंसिल कर दो, तो कितना आ गया दोस्तों, ग्यारह गुना ग्यारह बटे दस गुना दस वही आ जाएगा, इंटू एक्स की वैल्यू कितनी आएगी, पैंसठ सौ इकसठ रुपये आ गई। तो आपको एक्स की वैल्यू निकालनी है, तो एक्स की वैल्यू कितनी आएगी दोस्तों, पैंसठ सौ इकसठ गुना सौ, और जो ग्यारह था वो यहाँ पे दो बार यहाँ पे डिवाइड में आ जाएगा। तो ग्यारह के साथ इसको हम डिवाइड कर देंगे, ग्यारह पंजे पचपन तो एक सौ छः बचेगा, ग्यारह फिर यहाँ पे क्या करेंगे दोस्तों, ग्यारह निम्मे निन्यानवे करेंगे दोस्तों। तो पहले एक बार देख लेते हैं, छः और छः बारह, तो ग्यारह के साथ शायद ये कटेगा नहीं, क्योंकि छः और छः यहाँ पे कितना दोस्तों, पैंसठ सौ इकसठ है, तो छः और छः बारह, पाँच और एक छः, तो ग्यारह के साथ दोस्तों ये पूरा पूरा यहाँ पे डिवाइड नहीं होगा। तो दस परसेंट जिसे एस जी एस टी दस परसेंट के साथ इतने में खरीदा, जी एस टी के बिना क्या मूल्य होगा, तो जी एस टी के बिना इसका मूल्य बताना है होगा तो वैसे ही है। तो यहाँ पे इसको काट के देखते हैं एक बार दोस्तों। तो दोस्तों वैसे ये डिवाइड तो नहीं होगा ग्यारह से कंप्लीट, क्योंकि आप देख सकते हैं छः और छः बारह, पाँच और एक छः, जो छः बच रहे हैं। अगर हम इसका अप्रोक्सीमेट निकालें तो छः सौ पैंसठ सौ, मतलब इसका सौ कर देंगे तो एक सौ इक्कीस बनेगा, डिवाइड में एक सौ इक्कीस। तो एक सौ इक्कीस के साथ इसको अगर हम यहाँ पे डिवाइड करके देखें एक बार देखते हैं, तो एक सौ इक्कीस के साथ करेंगे दोस्तों तो कितने बज जाएगा ये, छः एकम छः पे तो पाँच पे जाएगा, पाँच एकम पाँच, पाँच दूनी दस और पाँच एकम पाँच और एक छः आ जाएगा। तो ये बनेगा दोस्तों यहाँ पे हमारा फिफ्टी वन और यहाँ पे वन आ गया, कितने पे गया, पाँच पे। फिर दोस्तों ये चार पे जाएगा, चार एकम चार, चार दूनी आठ, चार एकम चार, तो ग्यारह में से चार सात गए, चा, चार गए सात, दस में से आठ गए दो, तो फिर यहाँ पे जीरो, अब ये जाएगा दोस्तों दो पे, तो टू वन जा टू, टू टू जा फोर, टू वन जा टू, दस में से दो गए आठ, फिर यहाँ पे छः में से चार गए दो, फिर यहाँ पे आ गई दोस्तों जीरो। अब फिर दोस्तों ये दो पे ही जाएगा, तो दो पे जाएगा तो दो दूनी चार, दो एकम दो, दो दूनी चार, दो सौ बयालीस, तो मतलब यहाँ पे दस में से दो आठ और यहाँ पे तीन अड़तीस बचेगा। तो लगभग दोस्तों पाँच हज़ार चार सौ बाईस आया है, तो उसके अकॉर्डिंग तो दोस्तों इसका चौवन सौ पच्चीस यानी कि पाँच हज़ार चार सौ पच्चीस होना चाहिए जो इसके पास है। एक बार मैं चेक कर लेता हूँ दोस्तों इसका जो आंसर क्या है क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन का। तो क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन का दोस्तों ए ही है, पाँच हज़ार चार सौ पच्चीस ही है। और इसमें दोस्तों अगर सोल्यूशन भी दिया हुआ है तो इसमें देख लेते हैं एक बार। तो ऐसे ही किया हुआ दोस्तों, सेम किया हुआ है, तरीका हमारा बिल्कुल सही था। तो थोड़ा सा क्या है दोस्तों यहाँ पे जो है मतलब पूरा नहीं कट रहा था दोस्तों, ये ग्यारह से दोस्तों ये कंप्लीट नहीं कटा था, तो हमने यहाँ पे अप्रोक्सीमेट करके देख लिया तो लगभग पाँच हज़ार चार सौ बाईस आया है, जो कि लगभग पाँच हज़ार चार सौ पच्चीस के इक्वल है। तो दोस्तों अगर एक बार मतलब कोई ऐसा क्वेश्चन आ जाए तो हो पहले एक बार चेक कर लेना कि हमने कोई गलती की है या नहीं। अब हमने कोई गलती नहीं की थी, हम बिल्कुल सही थे। तो आपको क्या करना है, ऐसे ही मतलब सोल्व करके देख लेना है, अप्रोक्सीमेट में जो भी आपका आंसर इससे मैच खाएगा वो आपका राइट आंसर हो जाएगा। तो इस टाइप का क्वेश्चन भी आ सकता है, कंप्लीट नहीं कटता। तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वो ऑप्शन ए यहाँ पे हो जाएगा। अब देखते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर सेवनटीन। तो क्वेश्चन नंबर सेवनटीन क्या है दोस्तों हमारा, हम एक बार यहाँ पे देख लेते हैं।
आ, आ, क्या है दोस्तों, कंप्यूटर का मूल्य दोस्तों पच्चीस हज़ार से घटाकर घटकर चौबीस हज़ार आठ सौ पचहत्तर हो गया है। मूल्य में प्रतिशत की कमी, तो परसेंट निकालना है कितने परसेंट कमी हुई है। पहले कितना था दोस्तों, पच्चीस हज़ार था, अब कितना हो गया है चौबीस हज़ार आठ सौ पचहत्तर। तो कितना कम हुआ दोस्तों, दस में से पाँच माइनस करेंगे पाँच, फिर दो और फिर यहाँ पे एक, एक सौ पच्चीस की कमी हुई है। तो जो एक सौ पच्चीस है दोस्तों वो पच्चीस हज़ार का कितना परसेंट है ये आपको बताना है। तो जीरो के साथ जीरो कैंसिल, और यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों आ, कितना है यहाँ पे, अच्छा तो यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों जो ये है 125 एकम 125, 125 दूने कितना है दोस्तों, यहाँ पे 250 बनेगा, यानी वन बाई टू परसेंट है दोस्तों। वन बाई टू को हम क्या लिख सकते हैं, जीरो पॉइंट फाइव लिख सकते हैं, आपको पता है। तो जीरो पॉइंट फाइव परसेंट दोस्तों यहाँ पे आपका यहाँ ऑप्शन बी है, ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। आपको क्या कहा गया दोस्तों, जो कंप्यूटर का मूल्य है पच्चीस हज़ार से घट के कितना हो गया चौबीस हज़ार आठ सौ पचहत्तर। तो मूल्य में जो कमी हुई है वो Percentage बतानी है कितने परसेंट हुई है। अब पहले माइनस करेंगे दोस्तों, हम कमी निकालेंगे, 125 आ गई। अब ये 125 ढाई हज़ार का कितना परसेंट है, जीरो पॉइंट पाँच परसेंट है, ये हमने यहाँ पे निकाल लिया, तो ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। अब देखते हैं question number eighteen. Question number eighteen है दोस्तों, बारह सौ का यानी गुना पाँच परसेंट और सौ के पंद्रह परसेंट, सौ के पंद्रह परसेंट यानी सौ गुना पंद्रह बटे सौ कि का कितना परसेंट है। इसने कहा दोस्तों ये जो चीज़ है बारह सौ का पाँच परसेंट, ये सौ के पंद्रह परसेंट का कितने प्रतिशत है, ये इसका कितने परसेंट है। यानी दोस्तों सबसे पहले इसे सोल्व कर लेते हैं, बारह पंजे साठ आएगा और इसे सोल्व कर लेते हैं पंद्रह, तो जो साठ है वो पंद्रह का कितना परसेंट है, तो इसको हम गुना कर देंगे पंद्रह चौके साठ, तो ये कितना आएगा दोस्तों चार सौ परसेंट आएगा। कितना आएगा, चार सौ परसेंट आएगा। तो ऑप्शन डी आपका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। अब दोस्तों यहाँ पे आपको एक बात याद रखनी है, अब ये साठ है ये पंद्रह है, तो आपको ये नहीं करना दोस्तों कि साठ को नीचे रख दो और पंद्रह को नीचे। किसने कहा दोस्तों ये इसका कितने परसेंट है, यानी जो साठ है वो पंद्रह का कितने परसेंट है ये बताना है, ना कि पंद्रह साठ का कितना परसेंट है। तो ये आपको ध्यान में रखना है, भले ही दोस्तों Percentage ज़्यादा आए, ये आपको मतलब इसका कोई दिक्कत नहीं है, पर लेकिन जिसका पूछा गया है जैसे साठ इसका कितने परसेंट है, तो साठ पंद्रह का बताना है तो पंद्रह नीचे आएगा। अगर पंद्रह साठ का पूछते तो पंद्रह साठ का फिर ऐसे आता, तो इसका, इसका भी आपको ध्यान में रखना है। तो ये क्या है दोस्तों, ऑप्शन डी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अब दोस्तों क्वेश्चन नंबर हम उन्नीस को करते हैं। क्वेश्चन नंबर उन्नीस क्या है दोस्तों, यहाँ पे एक दिन का जो एक दिन का कितना परसेंट चार घंटा तीस मिनट है। अच्छा दोस्तों, तो यहाँ पे देखो दोस्तों ये भी एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। इसने कहा दोस्तों एक दिन का चार घंटा तीस मिनट, चार घंटा तीस मिनट है जो एक दिन का कितने परसेंट है। तो देखो दोस्तों चार घंटा तीस मिनट। अब इसे मैं क्या लिख सकता हूँ, साढ़े चार घंटा इस प्रकार भी लिख सकता हूँ, आपको पता है। तो साढ़े चार घंटा है दोस्तों, ये एक दिन का, एक दिन में कितने घंटे होते हैं, चौबीस घंटे होते हैं। तो ये इसका चौबीस घंटे का कितने परसेंट है, तो इसको सबसे पहले चार दूनी आठ और एक नौ बटे दो लिख सकता हूँ। तो जो ये नौ बटे दो है दोस्तों, ये चौबीस का यानी डिवाइड में चौबीस का कितने परसेंट है और गुना कितने कर देंगे, सौ। अब यहाँ पे देखो दोस्तों, जो दो है इसके साथ गुना हो जाएगी, तो चौबीस दूनी अड़तालीस और कितना बनेगा दोस्तों, यहाँ पे बनेगा हंड्रेड। तो अब इसको हम क्या करेंगे, डिवाइड कर देंगे। चार एकम चार, चार दूनी आठ और चार को जब सौ के साथ डिवाइड करेंगे पच्चीस आएगा। अब दोस्तों तीन तिया नौ, तीन चौके बारह, यहाँ पे बना दोस्तों पच्चीस तिये पचहत्तर बटे चार, पच्चीस तिये पचहत्तर बटे चार। तो कितना आएगा दोस्तों, पचहत्तर को हम चार से भाग करके यहाँ पे देख लेते हैं। तो चार एकम चार, यहाँ पे पैंतीस बचेगा, चार अट्ठे बत्तीस और फिर यहाँ पे तीन बचेगा, फिर यहाँ पे चार सत्ते अट्ठाईस, दो बचेगा, चार पंजे बीस, कितना आएगा दोस्तों बीस। तो अठारह पॉइंट सात पाँच परसेंट, अठारह पॉइंट सात पाँच परसेंट आपका आंसर आ जाएगा, जो कि क्या है दोस्तों ऑप्शन सी है, आप यहाँ पे देख सकते हो। अब देखते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर बीस, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी क्या है दोस्तों हमारा, सी की आय बी की आय से बीस परसेंट अधिक है। सी की जो आय है वो बी की आय से बीस परसेंट अधिक, यानी कि बी का एक सौ बीस बटे सौ कर देंगे तो इसकी आय आ जाएगी। और जो बी की आय है दोस्तों, बी किसके बराबर है, ए की आय से पच्चीस परसेंट अधिक है, तो ए से पच्चीस परसेंट अधिक है तो एक सौ पच्चीस के साथ गुणा करके बटे सौ कर देंगे, बी की आय आ जाएगी। तो सी की आय, इसने पूछा है सी की आय ए की आय से कितना परसेंट अधिक है, यह हमें बताना है। तो सबसे पहले देखो दोस्तों, यहाँ पे हम क्या निकाल लेंगे, सी की आय ए की परसेंट का। अब बी की वैल्यू हमारे पास दोस्तों ये आ गई, तो इस बी की वैल्यू को हम यहाँ पे रख देंगे। कितना बनेगा दोस्तों, अगर हम इसे सोल्व करें, पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस, पच्चीस चौके सौ, तो फाइव ए अपॉन फोर आ गया। बी की value five A upon four आ गई। अब दोस्तों जो ये बी की वैल्यू है हम इसकी जगह यहाँ पे रख देंगे। तो मैं यहाँ पे इस साइड करता हूँ दोस्तों इसको, सी की वैल्यू कितनी है, अगर हम इसे काटें दोस्तों, जीरो के साथ जीरो कैंसिल और आ, कितना पाँच दूनी दो पंजे दस, दो छिक्के बारह। तो सी की वैल्यू कितनी है दोस्तों, बी गुना छः बटे पाँच, बी गुना छः बटे पाँच, और बी की वैल्यू कितनी है पाँच बटे पाँच ए बटे चार। तो बी की जगह कितना लिख दिया मैंने, पाँच ए बटे चार और गुना छः बटे पाँच है। तो पाँच के साथ पाँच कैंसिल, यहाँ पे आएगा दोस्तों दो दूनी चार, दो तिया छः, तो थ्री ए बाई टू आ जाएगा दोस्तों सी की वैल्यू। सी की value three A by two आ गई। अब दोस्तों आप यहाँ पे देखो हमें क्या निकालना है, सी की है जो वैल्यू है वो सौ से कितना अधिक है, सौ से कितना अधिक है। तो इसके दो तरीके हैं दोस्तों निकालने के। पहला तो देखो आप कैसे निकालोगे, जो सी है यहाँ पे ए गुना और यहाँ पे कितना आया है दो और ऊपर कितना है तीन है, ऊपर कितना है तीन है। अब दोस्तों इसको अगर मुझे सौ बनाना है दो को, तो मुझे क्या करना पड़ेगा, पचास की गुना करनी पड़ेगी। तो ऊपर भी पचास की गुना कर दो, नीचे भी। तो ए कितना आ गया दोस्तों डेढ़ सौ और ये कितना आ गया सौ। तो डेढ़ सौ से कितना ज़्यादा है दोस्तों, ये पचास ज़्यादा है, सौ प्लस पचास इसको लिख सकते हैं। तो जो सी है वो ए से पचास परसेंट ज़्यादा है, तो इस प्रकार आपका यहाँ पे आंसर आ जाएगा पचास परसेंट, यानी कि ऑप्शन बी। और दूसरा आप कैसे कर सकते हो दोस्तों इसको, सी की वैल्यू कितनी है, थ्री ए बाई टू है। तो सी में से अगर हम ए माइनस कर दें, यानी ए माइनस करेंगे तो कितना आएगा, ये आएगा दोस्तों ए बाई टू आ जाएगा। कितना आएगा, ए बाई टू, क्योंकि थ्री ए, थ्री बाई टू है, तो अगर इसका एलसीएम लेंगे तो ये आएगा दोस्तों three minus two A by two आ जाएगा। तो जो ए बाई टू है ये हमें निकालना है कि इसका कितने परसेंट बनता है ए का। तो ए बाई टू ए का कितना परसेंट बनेगा, तो साफ दिख रहा है दोस्तों पचास परसेंट ही बनेगा। तो पचास परसेंट दोस्तों आपका यहाँ पे ऑप्शन बी राइट आंसर आ जाएगा। अब देखते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, ये रहा दोस्तों ऑप्शन बी पचास परसेंट। अब ट्वेंटी वन देखते हैं दोस्तों इसका राइट आंसर क्या होगा। एक व्यक्ति अपनी आय का पचहत्तर परसेंट खर्च करता है, कितना खर्च करता है दोस्तों, पचहत्तर परसेंट। तो पचहत्तर परसेंट खर्च करता है, यानी अगर उसकी आय एक्स थी तो उसका खर्चा कितना हो गया, पचहत्तर बटे सौ इंटू एक्स, उसकी आय बीस परसेंट बढ़ जाती है। अब दोस्तों यहाँ पे देखो एक्स उसकी आय थी, आय कितनी बढ़ गई दोस्तों बीस परसेंट, ये तो कितना है दोस्तों खर्च है पहले वाला, और ये क्या थी आय थी। अब इसकी आय जो एक्स थी वो बीस परसेंट बढ़ गई, यानी कि एक सौ बीस बटे सौ गुना एक्स हो गई, और वह अपना खर्चा बीस परसेंट बढ़ा देता है। और जिसका खर्चा ये था दोस्तों, ये तो आय हो गई। अब जो ये खर्च था दोस्तों, इसको थोड़ा हम काट लेते हैं दोस्तों, पच्चीस छः पचहत्तर, पच्चीस चौके सौ, यानी इसका खर्च कितना था, तीन एक्स बटे चार था। अब जो तीन एक्स बटे चार है दोस्तों, ये क्या है, बीस परसेंट बढ़ गया, यानी कि इसको भी एक सौ बीस बटे सौ के साथ हम गुना करेंगे तो बीस परसेंट बढ़ने से दोस्तों कितना हुआ, इसको थोड़ा काट लेते हैं, दो छिक्के बारह, दो पंजे दस, दो दूनी चार, दो तिया छः, तो तीन तिया नौ एक्स और दो पंजे दस एक्स, तो नौ बटे दस एक्स यहाँ पे, नौ एक्स बटे दस यहाँ पे क्या है दोस्तों, अब इसका खर्चा हो गया। अब इसने क्या कहा दोस्तों, उसकी बचत कितने प्रतिशत लगभग बढ़ जाती है, तो बचत बतानी है कितनी बढ़ी। अब दोस्तों यहाँ पे देखो खर्चा अब कितना है उसका, दो छिक्के बारह, दो पंजे दस, छः एक्स बटे पाँच अब उसका खर्चा है, और सॉरी बचत है, सॉरी आय, उसकी आय कितनी है छः एक्स बटे पाँच, खर्च कितना है दोस्तों उसका नौ एक्स बटे दस, बचत निकालनी है तो बचत कितनी होगी दोस्तों, हम क्या करेंगे आय में से खर्च माइनस कर देंगे, खर्चा क्या करेंगे माइनस, तो छः एक्स बटे पाँच में से नौ एक्स बटे दस माइनस कर देंगे। अब दोस्तों आपको साफ दिखाई दे रहा होगा, अगर हम इसका एलसीएम लेंगे तो दस आएगा और यहाँ पे छः दूनी बारह एक्स माइनस के नौ एक्स, यानी तीन एक्स बटे दस क्या हमारा बचत आ गई। अब दोस्तों तीन एक्स बटे दस है क्या है हमारी बचत है, लेकिन हमें किसमें बतानी है, Percentage में बतानी है, किसमें बतानी है, Percentage में। तो खर्चा कितना है छः एक्स बटे पाँच, तो डिवाइड में छः एक्स बटे पाँच कर देंगे, गुना कर देंगे सौ, गुना कर देंगे सौ। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों पाँच दूनी दस, तीन दूनी छः और जीरो के साथ जीरो कैंसिल, तो ये वन बाई टू था, डिवाइड में टू बाई वन है तो ये भी वन बाई टू हो जाएगा, यानी कि वन बाई फोर बन जाएगा, टू टू जा फोर, तो हंड्रेड बाई फोर जो कि कितना होता है ट्वेंटी फाइव, तो ट्वेंटी फाइव परसेंट दोस्तों आपका क्या आएगा यहाँ पे, अ, मतलब Percentage में आ जाएगी। यहाँ पे कुछ गड़बड़ हुई है क्या दोस्तों, ट्वेंटी फाइव परसेंट तो यहाँ पे ऑप्शन में ही नहीं है, तो थोड़ा हमें एक बार यहाँ पे देखो बचत कितनी आएगी दोस्तों, अ, छः दूनी बारह में से नौ गया तीन, तीन एक्स बटे दस क्या हमारी बचत आ गई, तीन एक्स बटे दस क्या बचत आ गई। मैं इसको दूसरे पेज पे करता हूँ एक बार।
तो यहाँ पे देखो दोस्तों तीन एक्स बटे दस के हमारी, अच्छा यहाँ पे थोड़ा गड़बड़ क्या होगी दोस्तों, यहाँ पे मैं बताता हूँ आपको। इसने पूछा है कि बचत कितनी बढ़ी, यानी पहले कितनी थी और अब कितनी हो गई। तो यहाँ पे मैं एक बार दोबारा करता हूँ दोस्तों। यहाँ पे देखो पहले हम यहाँ पे बचत निकालते हैं पुराने वाली। तो अगर पचहत्तर परसेंट खर्च था, अगर पचहत्तर परसेंट खर्च था तो बचत कितनी होगी, पच्चीस परसेंट। अगर पचहत्तर परसेंट खर्चा था तो बचत कितनी होगी, पच्चीस परसेंट होगी दोस्तों। तो पच्चीस चौके सौ, तो कितना आएगा एक्स बटे चार क्या थी पहली बचत थी इसकी। पहली बचत कितनी थी दोस्तों, एक्स बटे चार। और अब इसकी बचत कितनी है दोस्तों, अब इसकी बचत कितनी है, तीन एक्स बटे दस है, तीन एक्स बटे दस है। तो आप इसको निकाल लो कि कितना बनेगा। तो देखो दोस्तों तीन एक्स बटे दस में से अगर हम एक्स बटे चार माइनस करेंगे तो दस ये आएगा तीन एक्स, सॉरी चालीस ले लेंगे यहाँ पे, तो चार तीन बारह और यहाँ पे आएगा दोस्तों दस एक्स, तो यहाँ पे आएगा दस एक्स, ये बनेगा हमारा दो एक्स बटे चालीस, जो कि किसके बराबर होगा, एक्स बटे बीस के। तो ये दोस्तों बढ़ोतरी आ गई, इसमें कितनी बढ़ोतरी, एक्स बटे बीस की। अब है कितनी थी पहले, एक्स बटे चार, तो एक्स बटे बीस बढ़ोतरी हुई और एक्स बटे चार थी, तो इंटू हम कर देंगे हंड्रेड, तो काट दो तो कितना आएगा चार पंजे बीस, तो ये आ गया दोस्तों सौ बटे पाँच, सौ बटे पाँच, तो पाँच दूनी दस और जीरो, तो बीस परसेंट बढ़ोतरी आएगी दोस्तों। कितनी आएगी, बीस परसेंट। तो बीस परसेंट ऑप्शन है आपका यहाँ पे राइट आंसर। यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हो बीस परसेंट है, ये आ जाएगा। एक बार दोबारा बताता हूँ दोस्तों, थोड़ी सी मिस्टेक हो गई थी। पच्चीस परसेंट क्या था खर्च था, पच्चीस परसेंट क्या था, पचहत्तर परसेंट क्या था खर्च था, तो ये खर्च है, और बचत कितनी होगी फिर पच्चीस परसेंट, पचहत्तर में से सौ में से पचहत्तर घटाएंगे तो ये कितना आ गया, पच्चीस परसेंट इसकी बचत आ गई। ये बचत है और ये क्या है हमारा खर्च है। इसने कहा दोस्तों वह उसकी आय बीस परसेंट बढ़ जाती है। अब आय तो कितनी थी, एक्स थी, तो एक्स आय बीस परसेंट बढ़ गई यानी एक सौ बीस बटे सौ हो गई, तो उसका खर्चा बीस परसेंट वह खर्चा बीस परसेंट बढ़ा देता है। अब ये तो आय है दोस्तों पहले वाली, मतलब अब वाली, तो उसका खर्चा बीस परसेंट बढ़ गया। खर्चा कितना बढ़ गया, बीस परसेंट। खर्चा तो दोस्तों ये था, खर्चा तो ये था पच्चीस थी पचहत्तर, पच्चीस चौके सौ यानी तीन एक्स बटे चार था, ये कितना बढ़ गया बीस परसेंट, बीस परसेंट यानी एक सौ बीस बटे सौ हो गया खर्चा। ये हो गया दोस्तों खर्चा। अब इसने कहा दोस्तों उसकी आय है जो वो कितनी परसेंट बढ़ जाती है। अब यहाँ पे देखो दोस्तों पहले वाली आय है हमारी, अच्छा उसकी बचत पूछा दोस्तों, पहले वाली बचत हमारी ये रही पच्चीस एकम पच्चीस, पच्चीस चौके सौ, एक्स बटे चार हमारी पहले वाली बचत है। और अब हमें बचत निकालनी है, तो बचत निकालने का क्या तरीका है दोस्तों, आय रही ये, खर्च रहा ये, तो आय में से खर्च घटा दो, बचत आ जाएगी। तो इसको थोड़ा सोल्व कर लेते हैं। दो छिक्के बारह, दो पंजे दस, आय आ गई छः एक्स बटे पाँच। यहाँ पे देखो दोस्तों जीरो के साथ जीरो कैंसिल, चार तीय बारह, तीन तिया नौ, तो ये आ गया दोस्तों नौ एक्स बटे दस, नौ एक्स बटे दस। इसको हमने माइनस किया था दोस्तों, तो माइनस किया था तो कितना आया था, एक्स बटे दस आया था। कितना आया था, एक्स बटे यहाँ पे दस आया। एक बार दोबारा देखते हैं, दो छिक्के बारह, बारह में से नौ, अच्छा तीन एक्स बटे दस आया था, कितना आया था? तीन एक्स बटे दस। तो तीन एक्स बटे दस हमारी बचत आई थी, और पहले कितनी थी? एक्स बटे चार, तो बढ़ोतरी कितनी हुई? माइनस कर लिया एक्स बटे बीस, एक्स बटे बीस इस, इसका एक्स बटे चार का कितना परसेंट है? बीस परसेंट, तो बीस परसेंट यानी बढ़ोतरी होगी। तो इस प्रकार ये क्वेश्चन किया था दोस्तों। अब क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू देखते हैं दोस्तों। ए का, ए है जो ए का पाँच परसेंट बी के आय के पंद्रह परसेंट के बराबर है। दोस्तों यहाँ पे देखो ए का पाँच परसेंट तो ए गुना पाँच बटे सौ, बी की आय के पंद्रह परसेंट, बी गुना पंद्रह बटे सौ के बराबर है। तथा बी की अब यहाँ पे सोल्व कर लेते हैं दोस्तों, सौ के साथ सौ कैंसिल, फाइव तेरे फिफ्टीन, यानी ए बराबर आ गया दोस्तों थ्री बी, ए बराबर आ गया थ्री बी। अब इसने क्या कहा दोस्तों, उसके बाद अ, अ, क्या कहा है, तथा बी की आय का दस परसेंट, बी का दस परसेंट, बी गुना दस बटे सौ कितना है दोस्तों, सी की आय के बीस परसेंट के बराबर है, सी गुना बीस परसेंट यानी बीस बटे सौ। तो ये भी काट दो दोस्तों, आप यहाँ पे देख सकते हो बी की वैल्यू कितनी आएगी, टू सी आ गई, बी की वैल्यू कितनी आएगी टू सी। उसके बाद क्या कहा है दोस्तों, यदि सी की आय दो हज़ार है, सी की वैल्यू दोस्तों दो हज़ार यहाँ पे दी हुई है, तो सी की दो हज़ार है तो सी की कितनी है दो हज़ार, तो दो दूनी चार, बी की कितनी हो जाएगी चार हज़ार। तो इसने कहा है ए बी सी तीनों की निकालो, बी की चार हज़ार, अब बी की चार हज़ार है तो चार तीन बारह, ए की कितनी हो जाएगी बारह हज़ार, तो ए बी सी बारह हज़ार, चार हज़ार, दो हज़ार, किसकी निकाल, ए, अच्छा ए बी योग निकालना चाहिए तीनों का, तीनों का जोड़ निकालना दोस्तों, तो बारह हज़ार फिर दो हज़ार और फिर चार हज़ार, तो बारह दो चौदह और चार अठारह हज़ार आ जाएगा। कितना आएगा दोस्तों अठारह हज़ार। तो बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन था, ऑप्शन बी अठारह हज़ार दोस्तों यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अब देखते हैं दोस्तों question number twenty three, twenty three क्या है दोस्तों, किसी संगठन में चालीस परसेंट कर्मचारी मैट्रिक पास हैं, चालीस परसेंट मैट्रिक पास हैं, शेष के पचास परसेंट। अब यहाँ पे देखो दोस्तों, मान लो कर्मचारी कितने हैं, एक्स थे, एक्स थे, चालीस परसेंट दोस्तों मैट्रिक पास है, तो बच्चे कितने साठ परसेंट, तो साठ परसेंट बच गए। अब जो शेष बच्चे हैं उनके पचास परसेंट स्नातक हैं, पचास परसेंट दोस्तों स्नातक हैं इनके, तो पचास परसेंट स्नातक है तथा अवशिष्ट एक सौ अस्सी स्नातकोत्तर है। पचास परसेंट तो दोस्तों स्नातक है इन साठ में से, तो पचास परसेंट निकाल दो, पचास रह गए। जो वो पचास परसेंट बचे हैं बाकी वो क्या है दोस्तों स्नातकोत्तर हैं, वो कितने हैं एक सौ अस्सी है। देखो दोस्तों क्या कहा है, एक संगठन है उसमें चालीस परसेंट कर्मचारी मैट्रिक पास हैं, तो चालीस परसेंट मैट्रिक पास है, जो शेष बचे, शेष कितने बचे साठ परसेंट, उन साठ में से दोस्तों पचास परसेंट तो स्नातक है, अब वो पचास निकाल दो तो फिर पचास ही बचेंगे, और पचास परसेंट जो बच गए वो स्नातकोत्तर है जो कि एक सौ अस्सी के बराबर है। तो ये वैल्यू दी हुई है, कर्मचारियों की संख्या निकालनी है, एक्स की वैल्यू निकालनी है, तो जीरो कैंसिल, कितना आ गया दोस्तों छः पंजे तीस, छः पंजे तीस, तीस बटे सौ बराबर एक सौ अस्सी आ गया, तीस बटे सौ बराबर एक सौ अस्सी, तो एक्स की वैल्यू आएगी एक सौ अस्सी गुना सौ बटे तीस गुना बटे तीस, तीन छिक्के अठारह, छः सौ आ जाएगी। एक्स की वैल्यू कितनी आएगी दोस्तों छः सौ। तो आप देख सकते हो ऑप्शन ए छः सौ है, ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। तो इस प्रकार दोस्तों ये क्वेश्चन आपको करने हैं। और अब देखते हैं ट्वेंटी फोर, किसी परीक्षा देने वालों में 640 लड़के और 360 लड़कियां थी। 640 लड़कियां बॉयज़ हैं और 360 क्या है दोस्तों लड़कियां हैं, गर्ल्स हैं। उसके बाद लड़कों ने 60% तथा लड़कियों ने 80% परीक्षार्थी, अच्छा लड़कों के तो 60% पास हुए, इस 640 में से 60% पास हो गए, और इस लड़कियों में से दोस्तों कितने हैं, 80% पास हो गए। फेल होने वाले बताने कितने हैं। अब दोस्तों 60% लड़के पास हैं तो फेल कितने हुए, 40%, यानी 640 का 40% निकाल लेंगे, प्लस 80% लड़कियां पास हो गई तो फेल कितनी हुई, 20%, इसका क्या निकाल लेंगे, 20% निकाल लेंगे। तो अब क्या पूछा है कि फेल कितने हुए हैं का प्रतिशत, अच्छा प्रतिशत भी निकालना है कितने परसेंट टोटल फेल हुए हैं। तो सबसे पहले इसके फेल निकाल लो बॉयज़, गर्ल्स के फेल निकाल लो, फिर उनको जोड़ दो। तो जीरो के साथ जीरो कैंसिल, जीरो के साथ जीरो, चार चौके सोलह, चार छः के चौबीस, एक पच्चीस, दो सौ छप्पन बॉयज़ फेल है, जीरो कैंसिल जीरो कैंसिल, और दो छक्के बारह, दो तीन छः और एक सात, बहत्तर क्या दोस्तों लड़कियां फेल है। इनको जोड़ लो, छः और दो आठ, सात और पाँच बारह, और यहाँ पे तीन सौ अट्ठाईस, तीन सौ अट्ठाईस बच्चे फेल हैं। लेकिन परसेंट में बताना है दोस्तों, परसेंट में बताना है टोटल कितने हैं। यहाँ पे आप जोड़ोगे जीरो छः और चार दस, एक हज़ार है टोटल। कितने दोस्तों, एक हज़ार। तो एक हज़ार दोस्तों कितना परसेंट बनता है, आप यहाँ पे देखो जीरो के साथ जीरो कैंसिल, तो तीन सौ अट्ठाईस बटे दस बनेगा, तीन सौ अट्ठाईस बटे दस बनेगा, बत्तीस पॉइंट आठ बनेगा। बहुत ही ईजी है दोस्तों, ऑप्शन डी यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। अब दोस्तों ट्वेंटी फिफ्थ क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फिफ्थ। तो लास्ट क्वेश्चन है शायद दोस्तों, उसके बाद मुझे लगता है वो चल जाएंगे लाभ हानि वाले। ये देखो कितने में खरीदी, लाभ हानि निकालो। तो लास्ट क्वेश्चन देख लेते हैं एक बार ट्वेंटी फिफ्थ, उसके बाद आपका प्रतिशत सारा खत्म हो जाएगा। तो क्या कहा दोस्तों, एक स्कूल में लड़के और लड़कियों की संख्या का अनुपात, बॉयज़ और गर्ल्स इनका अनुपात दिया दोस्तों तीन अनुपात दो। उसने कहा है दोस्तों यदि लड़कों का, अब दोस्तों जब अनुपात दिया होता है तो हम इसको तीन एक्स मान लेंगे और इसको कितना मानेंगे पाँच एक्स, कि बॉयज़ तीन एक्स हैं और गर्ल्स कितने हैं दो एक्स हैं। अब इसने क्या कहा दोस्तों कि लड़कों का बीस परसेंट व लड़कियों का पच्चीस परसेंट वजीफा धारक, उन स्कूली विद्यार्थियों का जो वजीफा धारक नहीं है प्रतिशत क्या होगा। लड़कों का बीस परसेंट यानी कि तीन एक्स का बीस परसेंट कितना होगा दोस्तों, बीस बटे सौ, और लड़कियों का पच्चीस परसेंट। अब इसने कहा दोस्तों उन स्कूली विद्यार्थियों का, तो उन स्कूली विद्यार्थियों का जो वजीफा धारक नहीं प्रतिशत क्या होगा, अच्छा उनका प्रतिशत पूछा है तो बीस परसेंट तो दोस्तों वजीफा धारक है लड़कों में से, तो कितने नहीं होंगे, अस्सी परसेंट नहीं होंगे, और लड़कियों में पच्चीस परसेंट है तो कितने परसेंट नहीं होंगे, पचहत्तर परसेंट नहीं होंगे। तो ऐसे निकाल लेंगे, जीरो के साथ जीरो कैंसिल, कितना बचा दोस्तों, दो चौके आठ, दो पंजे दस, तो तीन चौके बारह, बारह एक्स बटे पाँच कौन से बचे दोस्तों जो वजीफा धारक नहीं है। और यहाँ पे दोस्तों यहाँ पे क्या बचेगा, पच्चीस चौके सौ, पच्चीस दिए पचहत्तर, दो एकम दो, दो दूनी चार, तो तीन एक्स बटे दो कौन से बचे दोस्तों जो क्या है वजीफा धारक नहीं है। अब दोस्तों टोटल कितने हैं यहाँ पे, तीन और दो पाँच एक्स है, टोटल कितने हैं पाँच एक्स बनेंगे, जो वजीफा धारक नहीं है उनको हम यहाँ पे निकाल सकते हैं। एलसीएम आएगा दस, बारह दूने चौबीस एक्स, पाँच तीन पंद्रह एक्स, तो चौबीस और पंद्रह कितना बचेगा दोस्तों, पाँच और चार नौ, और यहाँ पे उनतालीस एक्स बटे दस बचेगा। उनतालीस बटे दस एक्स है दोस्तों, वो क्या है, वजीफा धारक नहीं है, किन में से, पाँच एक्स में से। तो Percentage में निकाल लो दोस्तों, Percentage में कैसे निकालेंगे, उनतालीस एक्स बटे दस डिवाइड में पाँच एक्स गुना कर देंगे दोस्तों सौ। अब दोस्तों इसको देखते हैं क्या आएगा काटने के बाद, एक्स के साथ एक्स कैंसिल, तो ये बनेगा दोस्तों उनतालीस एक्स बटे दस तो ये है और पाँच ये गुना में हो जाएगा और इंटू सौ भी है दोस्तों यहाँ पे, और एक्स के साथ एक्स कैंसिल ही हो गया। अब दोस्तों जीरो के साथ जीरो कैंसिल, पाँच दूनी दस, तो उनतालीस गुना दो आ गया, और आपको पता है उनतालीस गुना दो, दोनों में अठारह, दो तीन छः और एक सात, अठहत्तर परसेंट आ गया दोस्तों। कितना, अठहत्तर परसेंट। आप देख सकते हो ऑप्शन बी है दोस्तों, सेवेंटी एट परसेंट आपका राइट आंसर हो जाएगा। एक बार दोबारा बताता हूँ दोस्तों, लड़के और लड़कियों का अनुपात दिया है तीन अनुपात दो, तो लड़कों की संख्या तीन एक्स, लड़कियों की संख्या दो एक्स, टोटल संख्या बन गई पाँच एक्स। इसने कहा दोस्तों लड़कों में बीस परसेंट वजीफा धारक हैं तो कितने नहीं होंगे, अस्सी परसेंट नहीं होंगे, और लड़कियों में पच्चीस परसेंट वजीफा धारक हैं तो सौ में से पच्चीस के पचहत्तर, तो पचहत्तर परसेंट नहीं होंगे। तो इनके जो नहीं है वो निकाल लिए, ये बने दोस्तों तीन एक्स में से बारह एक्स बटे पाँच, और ये दो एक्स में से बने तीन एक्स बटे दो, तो वजीफा धारक नहीं है। इन दोनों की संख्या जोड़ दी, उनतालीस एक्स बटे दस बने। अब उनतालीस दस बटे एक्स है जो, उनतालीस एक्स बटे दस है जो, वो इन टोटल का पाँच एक्स का कितना परसेंट ये निकालना था, तो उनतालीस एक्स बटे दस डिवाइड में टोटल यानी पाँच एक्स गुना सौ कर देंगे तो सेवेंटी एट परसेंट आ गया। तो इस प्रकार दोस्तों ये क्वेश्चन करना है। तो दोस्तों प्रतिशत है जो हमारा Percentage है उसके जितने भी क्वेश्चन थे वो हमारे हो चुके हैं। तो उम्मीद है आपको सभी क्वेश्चन समझ में आए होंगे। फिर भी दोस्तों किसी क्वेश्चन में डाउट है जो नहीं समझ में आया, आप हमें दोस्तों कमेंट करके पूछ सकते हैं, व्हाट्सएप पे पूछ सकते हैं, टेलीग्राम पे पूछ सकते हैं। इन दोनों का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और दोस्तों कमेंट करके जरूर बताना कि आपको वीडियो कैसी लगी, और कमेंट में भी आप हमसे पूछ सकते हैं अगर कोई क्वेश्चन क्या है दोस्तों आपको समझ में ना आया हो तो कमेंट में जरूर बताना वीडियो कैसी लगी, आपको समझ में आया या नहीं आया। अगर समझ में आया है तो दोस्तों वीडियो को लाइक जरूर करना, अपने बाकी साथियों के साथ शेयर जरूर करना। और दोस्तों अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन जरूर प्रेस कर देना ताकि हमारे आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचती रहे। तो दोस्तों ठीक है, मिलते हैं आपको एक और नई वीडियो में, तब तक के लिए हमारे साथ जुड़े रहिएगा। जय हिंद, जय भारत, जय नवोदय।